गंगा तुम इस समय यहां माजी नमस्ते हां जी दिरो आओ बैठो पूरब और मुन्ना का है वो घर पर है मुझे तो आपका आशिरबाद चाहिए था इसलिए मौका मिलते चली आई माजी मैंने पूरब को सरकारी गवाब ने के लिए राजी करवा लिया है वो अब आपको आपका हग भी दिलाना चाहिए लेकिन पूरब ने इस इप्धे धाया दिया मैं कुछ समझे नहीं तेखिये माजी गूरब तयार इसने अपने खल्पी मान लिया उसने अपने खल्पी मान लिया से भी मिलने क्ला तो आपको उसका हग दिलाओं लेकिन ते वाजारू औरत के साथ मिलके गूरब ते बापने दिल के दौरब तो पर निया नाटकिया और मैं जानती हूं रमाकान किस हथ तक इरसत है वो किसी भी हाल उपने खूरब को अपने हाथ से निकलने देगा वो उच भी कर सकता है मैं अब मैं क्या दरू मेरी करने सुमन को भी आ रहा है आप भी बताईए अजर तो मेरी बड़ी बगु हो मेरे पूरब के पक्ति करता है जब आप जाती है कि मैं आपकी पर शाहती है, मैं तो यह चाहती है कि हम सब एक साथ है, तो ठीली मैं तरपना सारा समाने की पटा जाओंगे, लिखिए मा आपके तरपना इतना रूपका है जोची देला, आपके बढ़ा, जोची देला, विल्एची देला, विल्एची देला, जोची देला, नहीं कोई बात निमाजी, मैं चली जाओंगे, आप आराम कीजिए, नमस्ते, घुट्नाइट, यह ना की वाएचि? मैं आप से पूछा वाई है यहान के हुए अरे मामी रोटी लाओ ना जल्दी भूख लगिये भई ला रहिए जरा रुको लाओ अरे पुथवी कितनी देर कर दे तुमने आने में आव बैठो काना खालो नहीं सिता मुझे भूक नहीं क्यों क्या वात है तुम इतने परेशान क्यों हो दरसल यह दन्राज से मिलने गए थे होटल में क्यों दन्राज कर इनकी ओफिस में आया था वो बहुत बड़ी मुशिबत में फश गया है अगर उसने पांच लाख रुपे नहीं दिये तो उसकी चान को खत्रा है वो इनसे पांच लाख रुपे मामने आया था वो उसी चपकर में खून रहे है लेकिन ये बात तुम दोनों ने पहले कभी नहीं बताई पहले मुझे उसकी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा था मैंने उसे चापर मार के वहां से बढ़ा दी फिर मुझे ऐसास हुआ कि वो ज़रूर किसी परी मुसीबत में फश गया कि उसकी बात विश्वास चाहिती है मैं उससे मिलने के लिए होटल चला जा लेकिन तब तक वो हटल छोड़ चुका थे मैं उससे इधर उदर ढूल रहा हूं मैं देखता हूं क्या पृत्वी जी यही रहते है जी आप धनराज को जानते है है वो मेरा भाई उसको कुछ गुण्डों उसको कुछ गुंडों में बूरी तरे माड़ा है वो अस्पताल में है तौन से अस्पताल में यही शार्दा है अब जल्दी पहुंचे किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता कि अपर बाज बास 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 बेरे ही रो माना के तुर टॉप का एक्टर है पर मेरे सामने एक बंकर अरे जाने मन एक्टिंग करते करते तो सच मुझ दर्द होने लगा है इंजेक्शन और दवाईयां अपना असर दिखा रही है सारे बदन में दर्द हो रहा है अब इतनी आप बड़ा ड्रामा किया है तो तोड़ी बहुत सजा तो मिलनी चाहिए न लेकिन कब तक है मैं तो एक्टिंग करते करते खुद ही बीमार मैसूस करने लगा हूं उस डॉक् अबनाना पड़ेगा अगर रिपोर्ट सच निकली तो निकली तो क्या मिस्टर रमाकान आप तो बिल्कुल ठीक है आप चाहे तो आज ही घर जा सकते हैं डॉक्टर साब आपने मेरे सब टेस्ट ठीक से किये थे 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 मैं कुछ समझा नहीं मेरे कहने का मतलब यह है कि अभ और तो अब दो रहे को होता है है तो दो चेरा कैसे बीमार लग रहा है नहीं नहीं डॉक्टर साब आप ऐसा करो ठोड़े ओल टेक्स ले लो जो मिटू से यह सारे रिपोर्ट गलत है नहीं डुक्तर साब इनके कहने का मतलब यह था कि ज़रूर कही नहीं कुछ गड़वड डॉक्तर साब मैं उस दुन और हॉस्पितल में रहना चाहते हूं। आप मेरे सारे चकप दुबारा से कीए। मिस्टर माकान, शायद आप पहले मरीज है जो अच्छे होते हुए भी हॉस्पितल में रहना चाहते हैं। आप के दूसरे लोग तो अच्छ जढ़े से जल्दी जल्दी घर जाना चाहते हैं। ड़क्टर साब, दरसल मैं कोई रिस्क में लेना चाहते हैं रिस्क? कैसा रिस्क? ड़क्टर साब, दरसल इन्हें शक है कि ये बीमारी तो हम वो शक को दूर करका ही घर जाना चाहते हैं दिन चाहे कितने भी लगे, लोपी डॉबलम देखिये, मुझे जो करना सा मैं किया, and according to me and all the reports आप रिपो ठीक है, you are absolutely normal अब शक्की दवा तौकिम लुक्मान के पास में नहीं थी, तो मेरे पास कहां से आएगी anyway, आप कल सुभा घर जा सकते हैं nurse, इनका डिस्चार्ज रिपोर्ट तेयार करो, I'll sign you good night and good luck thank you, night and good luck अच्छा तो मैं तुम्हें कल फोन करके बता दूँगी, okay बाए अरे, आप, हाँ मैं, तुम्हें कहा था ना यहानी के लिए मैं आगया मुझे पता था, सीता दीदी आपको मनाने करेगी, लो, आया मैं और एहसान सीता दीदी का, कमा, एहसान तो मैं आपके भी मानती हूँ आज मुझे लगा कि आपके नाराज की दून के, अच्छा ही सब ठीक है, एक चाय पिला दो जल्दी से, चाय? खाने का वक्त है, देखो खाना तो मिझे सीधा ने खिला दिया है, तुम्हें चाय पिला दो, आप अच्छा, अभी लए, सूरज और धीरज भी बहुत खुश ह यम से लगे ही मुझे लगी मुझे है वा य we? अद्धन्तमर्श आप अपर बाहर मेट करें देखे ये दन्राज के माता पिता डॉक्तर इसे एक्षामें निए यह मैंने इसके हालत इसे मैं भी कुछ नहीं कह सकती हम अप अप अप्यार पीड़्ित हम अप अपम्हें भी ऑपता चेटा अगवान सब खी करेगा मामा आप समाली आपने आपको दम्राच में कुछ नहीं हो दॉट साब दम्राच कैसा है ठीक अभी कुछ नहीं कैसा गाओ बहुत कहरे है प्रेन इंजरी सारे रिपोर्ट्स आजाने दीजिए उसके बादी डिसीजिन करें अभी तो से इतना कैस्टाँ के लाच्स प्रेदा क्या मुझे उसे इतना देख सत्ताँ अभी नहीं आप लोग्या आपलो मॉनिंग आई मैं कैसे जाओ मैंसे प्रपो की मैंसे बादी प्रप्रण सिंपानी इस प्रश्य आपको आई आई वाम! आश्टे निनुटरा… इस्ताना जोनेसे.. इस्ताना अचे रोनेसे सप्कों, तदोरी जाएगे. जाएगे? जाएगे… जाएगे… अगर आप इस तरह होएंगे तो तो मैं मामी का क्या हाद है और हमें उमीद नहीं छोड़नी चाहिए मुझा नहीं कैसा अभागाव आप तो नहीं कर सकते हैं मेरे बस कभी के लिए कुछ है भी कि लिए नहीं करूंगा तो तो वो भी मेरी नहीं सुनेगा मेरी किया कि सजा मेरे बेटे को भूगत नहीं पढ़ रही है माम आप वाला सब को सुदखने का माँगा देगे आप राखना कीजिए वह जरूर सुनेगा मुझे चुनता है डॉक्टर साथ में अपरेशन के लिए नहीं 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 जो भी खर्चा होगा तो मैं सब्सक्राइब अब मामी के पास पढ़ेगे मैं घर होकर आता हूं पद्मा और मा भी चिंता कर रहे होंगे और जल्दी जल्दी में मैं कुछ पैसे भी निलाया नहीं किस वक्त किस चीज़ की जरूर पढ़ जाए मामी अब आप बिल्कुल चंता मत कीजिए दन्राज जल्दी ठीक हो जाएका हम से घर लेका जाएंगे मैं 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 आभी आता हूं इस्क्यूज मी आप दन्राज के पिता मिस्टर पुत्वी है मैं आप से कुछ बात करना चाहता हूं आप शायद यह नहीं जानते कि अगर हमें ख़वर नहीं मिली होती तो आप तक आपका बेटा मर चुका होता है अच्छा होगा कि अम लोग ताइम पर पहुंचे और हम लोग उसे यहां लें हैं दंद्राज को बार में कई लोग ने मिलकर मारा हैं क्यों वही तो हम जानना चाहते हैं अब दंद्राज को आखरी बर कब मिले थे अब इतने सारे रूपे मेरे पास नहीं थे इसलिए में दे नहीं सकते हैं उसे इतने सारे रूपयों की जरुवत क्यों थी? क्या आप जानते थे कि उसका अंडरवल के साथ कुछ कनेक्शन था? देखिए आप हमें सब सच बताइए अगर आप अपने बेटे की जान बचाना चाहते हैं तो आपको जो भी मालू है आपने जरूर बताइए प्लीज सब्साब इसने मुझसे पांच लाग दूपे जरूर मांगे थे कह रहा था थे मेरी जान को प्रेम है मुझे लगा शाइब इसे लिए श्राफ लेट्वत क्यों इसलिए पहाने बना रहा है यह तो जो नहीं पता था कि उसके जाना रहा है वही तो हम जानना चाहते हैं कि उन लोगों से धनराज का क्या लेना देना है देखिए आप जितना चुपाएंगे उतना आप अपने पेते को मुझा के करेब ले जाएंगे अज़ा एक महने पहले यह एक कि शुपकर अरस्ट हुआ है मुझा जितना राद कर सते हैं आप अरे बात है हमारी हवे पंडिक यह एक करते हैं सब्सक्राइब प्रश्व है करश्व हमाई दो पाष्व है सब्डे कुझा शुथ हम जोई दिए पूर तुम सवेरी ना यहिए थक लिए ने यारी यह गंगा इसा क्या होगा जो ने ने यह आरी पिताजी की तबियत खराब हो गए, अब उसकी वज़े भी मैं हूँ मैं सरकारी कावा बन गया, ये सुनकर बहुत अब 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 इस तरह मने तो नहीं दे सकते मैं अपने बेहन देख था हाँ, और चले जाना जेल, अदालत में जुटा बयान देने के कार है मुझे भी कुछ नहीं होगा, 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 मुझे भी कुछ नहीं होग इसलिए मैने और पिताजी ने एक प्लान बना है. जिस मयूर ने हमें इतना मड़ा दोगा दिया, हमारे इतने पैसे लेकर भाग गया, उस मयूर को हमें इस केस में बसादेंगे. क्या? हाँ. एक तीर से दोश्य का, सारा इल्जाम हम उसके सर्मादेंगे. और यह भी कहा देंगे, कि जनारदन के जूटे सिगनेचर भी उसी ने किया थे. और अगर वो पकड़ा गया और साच उगल दिया उसने तो? पहली बात तो वो पकड़ा जाएगा ने. और अगर वो पकड़ा भी गया तो सबसे पहले जेल उसे मैं करोगा, क्योंकि वो मेरे पैसे लेकर भागा था. और यह बात तो सब जानते हैं कि वो शेह में है. बता, धंदराज कैसा है? डॉक्टर का कहना है महां के सर में घहरी चोटा ही है. अभी कुछ टेस्ट कियें जब तक उनकी रिपोर्ड नहीं आजाती तब तक कुछ भी कहना मुश्किल है. लेकिन वो ठीक तो हो जाएंगे ना. अद्मा भी कुछ भी नहीं कहा जा सकता है. भग्वान करी सिब ठीक हूँ, मैं दंदराज से मिलना चाहते हूँ. मा बसे सुबह ही मिलना, अब योग होश में नहीं आया है. बल्कि डॉक्तर ने मामा मामी को भी कमरे के अंदर नहीं जानी है. हूँ हम, दंदराज के इलाज पर तो बहुत पैसा खरचोगा, और पृत्वी के पास कुछ भी नहीं है. सुबह मैं तुमारे साथ चलती हूँ. थोड़े पैसे है मेरे पास, वो उनके काम आएंगे. नहीं मा, तुम क्यों चिंता करती हूँ? मैंने भी कुछ पैसे बचा कर रखी. दंदराज का इलाज मैं उन पैसे से कर दाना. मैं तुम्हें मना नहीं करती हूँ. लेकिन जो पैसे मैंने बचा कर रखे, उनमें से कुछ धंदराज के ताम आज है, तो हर्जी क्या हूँ? और मैं यहीं भी जानती हूँ, कि तुम पृत्वी से नाराज हूँ. इसलिए मैं खर्च करना चाहते थी. मा मैं भी एक इंसा हूँ. यह बत सच है कि तुथी मामा की बातों को मैं भूला नहीं था. लेकिन धर्दाज मेरा ठाई है. मामा की कर्मों की सदा मैं थे प्राज हूँ. जी ते रहो, मैटा. जो दुख में सबके काम आजा हूँ, वो भगवायों के सबसे अच्छा लगा. और मैंने तेरे पैसों में सही बचा कर रखे हैं. मा, वह पैसे भी तुम अप्रे पास रखे. मैं मैं मैंज करना हूँ. इस पंद्रा लाग रुपे तो पिताजी और सुटी मां की फ्लाट के लिए है. मैं मैं सुचता हूँ कि यह पैसे हम पिताजी के हाथ में देदें ता कि वो लोग अपनी पसंद का फ्लाट करें साथ. ठीक है, हमें ऐसा ही करेंगा. यह गंगा यहां क्यों आए थी भाया? पूरब भाया तो खुद यहां आकर कह गए कि वो अप्रूर बंद रहे है. मुझे तो लगता है कि इस बात का सारा क्रेडिट गंगा हाना चाहती है, इसलिए वो यहां आई थी. मुझे तो डाल में काला नदर आ रहा रहा है. यहां इसलिए भी यहां पर रही थी. क्योंकि उसने पहले पूरे भाया वो फासा, उन्हें अपनी हुल्यों पर नचाया, और अब माह को पटाना चाहती है. यहां बहुत बड़ी कलाकार है, वहां बहुत बड़ी कलाकार है. और हमारी माह जो है बहुत भुली बाली है, मगरमच के आसू और असली आसू में तो उन्हें फर्की नज़र भी आते हैं. यह गंगा को ए प्लान बना कर हमारे घर में बुसला चाहती है. क्योंकि आप उस घर में तो वह रामकली का राचला ना ही है. तो ठीक है रहे तिरज, बिलकुल ठीक है रहा हूँ. को कि गंगा के माँ तो चलती नहीं होगी. को कि पूरभईया और रमाकाम के बेकावे में रमाकाम ध्रामकली के और फस गई गंगा. उसकी बाच चलती नहीं तो इसले गवराट के आमारे वो मा के पासा आपी. अगरो यहां पर आती उसे आने दे, हम तोड़ी होशार हो जाएंगे और यहां. यहां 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 यहां. क्या है यहां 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 है। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कों आपर्थ चेसे कौन है प्रटीषिया क्पेशनो मा c let's कि चलने में हिरी जो को template मैं हूँ पंडीत हुआ है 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 इसने मुझे पाच लाग रुपे देने आए पाइल तु तो बहुत ही सीरिस बाते कर रही है मेरे ख्याल से शादी लड़की के अधूरे पन को पूरा करती है और शादी के बाद ही जिन्दकी के इसलिए माहिने समझ में आते हैं समझ में आते हैं लेकिन उन लोगों को जिन्की जिन्दकी में ना कोई मुश्किले होती है और ना ही कोई अर्चने पाइल तु डैड की बात कर रही है ना उनकी बातों से डर गई पाइल डैड डैड हमारे साथ कोई जबरदस्थी नहीं कर सकते मैं चांते हैं, सीमा, वो हुमारे साथ जबादसी नहीं कर सकते है देख, मैं तेरे सामने हाइना रखती हूँ, ठीक है? अब, सी, I can't, I can't find words to explain you what I want to say देख, अबर तु खुद समझ जाएगी ना, तो तेरी आने वाली जिंदगी तेरे लिए बहुत आसान हो जागी मैं तु जो कुछ भी कह रही है, मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे तो बस अपनी आने वाली जिंदगी साफ नजर आ रही है मेरा सूरज का घर होगा, नौकर चाकर होंगे, गाडिया होंगी, हमारे बच्चे होंगे बच्चे, are you on my mind? बच्ची तो तो खुद है, बच्चों के बारे में क्या बाते कर रहे हैं तो सपनों के दुल्या से बहार नुकल तो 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 से क्या कहना चाहते हैं, प्लिस ट्राएं अंदिपेंडने जिएरे हैं, आज एक हम इंडिपेंडने जिएरे हैं रहे हैं, जा ज जानता हूं, पुलिस से तुम ने क्या क्या कहा है, जो आत्मी इतना कुछ करने के बाद यहां तक आ सकता है, तो अंदर जाकर अत्मुरे धन्राज को पुरी तरह खतम कर सकता है, अगर तु अपने बेटे की ज्यान बचाना चाहता है, तो तू, तू पाचला का बंदवस कर, चल्दी, मैं कैसे भी चुछ से कॉंटे कर लूँगा, बना, अपने बेटे के जिता को हाग लगाते हुए, तू अचले के गा, सुझा!